और चले रुकरते अगले खबर की और बारीन के एक आतंकी वादी संगठन ने भी इसराइल पर हमला बोल दिया है इसराइल के खिलाफ खाड़ी के अंदर अब चटा मोचा भी खुल गया है और इस मोची का जवाब देने के लिए इसराइल ने भारी तयारी शुरू कर दी है देखें इसराइल में पहली बार वो हुआ जिसकी उमीद दुनिया में किसी को नहीं थी अब इसराइल युद्र के छट में मोर्चे का शिकार हो रहा है इसराइल की राडार उस वक्त भ्रमित हो गए जब अचानक बहरीन के इलाखे से कई ड्रोन हमले एक के बाद देख हो इसराइल की धरकी पर ऐसा हमला पहली बार हुआ इरान ने 7 अक्टूबर को शुरू हुए युद्र के 211 दिनों के बाद इसराइल के खिलाब चक्रव्यू का निर्मान किया है इस नक्षे को देखें तो साफ होता है कि इरान खुद इसराइल पर हमला करने की क्षमता रखता है और उसने ये साबित भी करके दिखाया है इरान के बाद इराग की जमीन से भी इसराइल हमला कर चुका है इराग के बाद सीरिया की जमीन से भी इस्रेल पर हमला हुआ है सीरिया से सटे हुए लेबनान से भी इस्रेल पर लगातार हमले जारी है लेबनान से हजारों किलोमेटर दूर यमन की धर्थी से भी हूथी ने इस्रेल पर ड्रून हमले किये है और अब बहरीन की जमीन का बेस्तिमाल इसरेल के खिलाफ शुरू हो चुका है यानि ये पूरा चक्रव्यू है जो इसरेल के खिलाफ तैयार हो चुका है आखिर बहरीन के एक चरमपंथी संगठन ने कैसे इसरेल को बेचैन कर दिया है हम आपको आगे बताने वाले हैं, इस हमले की पूरी कहानी विस्तार से समझाने वाले हैं, लेकिन इस्रेयल के खिलाफ के यार हुई इस चक्रिव्यो के पीछे मौझूद शक्सियत को समझना भी जरूरी है. इस्रेल का सबसे बड़ा दुश्मन इस्रेल के सबसे महतुपूर्ण शहर जेरुसलम से 1856 किलोमीटर दूर इरान की राजधानी तेहरान में मौजूद है इनका नाम है आयतुलाख खामेनई जिन्होंने इस्रेल पर 6 दिशाओं से हमला करने की दाकत दुनिया को दिखा दिये इरान के सर्वोचिनेता आयतुलाख खामेनई से प्रभावित बहरीन के जरमपंथी संगठन बहरीन इसलामी प्रतिरोथ ने एक वीडियो जारी किया है और वीडियो जारी करके इस्रेल के खिलाफ हमले का दावा किया है इस संगठन का एक और नाम है सराया अल अश्टर ये वहरीन का ऐसा पहला संगठन है जिसने ना सिर्फ इसरेल पर हमला किया है बलकि इसरेल पर हमले का दावा भी कबूल कर लिया है सराया अल अश्टर या इसलामी प्रतिरोथ वहरीन के शिया लड़ाकों का एक संथन है जिसमें बड़ी संख्या में शिया मुस्लिम मौजूद है योद्ध से पहले वहरीन की सरकार से इस्रैल की सरकार के अच्छे संबंद विक्सित हो रहे थे सौदी अरब और इस्रैल के बीच में अब्राहम अकॉर्ट साइन हो रहा था